हेलो दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे ओफिशल यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आएं हैं स्टीम बॉयलर से मावा खोया बनाने का प्लाइट दोस्तों यह वीडियो उन लोगों के लिए हैं जो दूद का बिजनस करते हैं या दूद से किसी प्रकार की मिठाई बनाने का कारे करना चाहते हैं यदि आप हमारा ये प्लांट लगवाना चाहते हैं तो नीचे दिये गए आउडर बर संपर्प कर सकते हैं यह जैपूर स्टीम अनरजी कंपनी के द्वारा लगाया गया है इस प्लांट में चार आटोमेटिक वर एक मैनवर दोनों तरह की कड़ाई लगाई गई हैं जिन्हों स्टीम बॉयलर से ओप्रिट किया जा रहा है इन कड़ाईों को मावा खोया बनाने के कामें लिया जाता है यह स्टीम से चलने बादी बहर कड़ाई है इसके लिए स्टीम बॉयलर की जरुद पर जीए एक ऑटोमेटिक कड़ाई में आप एक बैच में 20 लिटर दूद का मावा 20 मिनट में आसानी से बना सकते हैं इन कड़ाईों में पल्टों की सहायता से दूद गूनता रहता है जिससे दूद कड़ाईों में नहीं लगता हमारे पास एक कठाई से लिएकर सभी प्रकार के बॉयलर बढ़ती कुप लगत है जिसे आप खोवा, मावा, पनी, पीठा, रजगुल्दा, बूरा, कपलाण, गुड़ का प्लाण, कैंडी का प्लाण आदि सभी कारे कर सकते हैं इस प्लाण की सहायता से आपका इंधन और समय दोनों की बचट होगी जिससे आप कम समय और कम कीमत में अधिक उत्पादन कर सकते हैं जिससे आपका मुनाफ़ा भी अधिक होगा और आपका बिजनिस भी और अधिक परहेगा इस बॉयलर में इंधन की बचट होती है। सौ लीटर दूद का मावा बनाने में सिर्फ 23 किलो लकडी लगे है। बॉयलर लकडी, गैस या सोलर से चला सकते हैं। बॉयलर सभी उध्योगों में लगा सकते हैं जहां हीड वेस्ट टीन की आवशकता होती है। क्यादी आप डेरी दुग्द उद्यूंग से जुड़े हुए हैं या दूद से मिखाई बनाने का बिजनस करना चाहते हैं। या आपको अपने उत्वाद बनाने के प्रोडक्शन है तो किसी भी प्रकार की स्टीन बॉयलर वर कड़ाईों की आवशकता हैं। तो हमसे संपर्थ करें। हमारी और अधिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और उन लोगों के पास शेयर करें जो इस बिजनस से जुड़े हुए हैं या ऐसा बिजनस करना चाहते हैं।